Welcome back to our YouTube channel. Today our topic is pressure exerted by ideal gas. आज आपका टॉपिक है pressure exerted by ideal gas. हम एक्सप्रेशन निकालेंगे आज हम प्रेशर की, जो हमारे पास प्रेशर एग्जर्ट होता है किसकी वजह से, Ideal gas की वजह से। तो हमने Kinetic theory of gases में हमने पढ़ा था कि जो हमारे पास प्रेशर एग्जर्ट होता है Ideal gas की वजह से, वो किसकी वजह से प्रेशर एग्जर्ट होता है, it is due to the collision of molecules of ideal gas with the walls of container. जब हमारे पास, आ, हमारे पास gas molecules walls of the container के साथ टकराते हैं, जैसे हमारे पास गैस किसी कंटेनर में हम रखते हैं तो वो हमारे पास गैस मॉलिक्यूल्स आपस में भी टकराते हैं और वॉल्स ऑफ the container के साथ भी टकराते हैं, और उस कोलिजन की वजह से जो प्रेशर एग्जर्ट होता है गैस की वजह से, जो प्रेशर बनता है गैस की वजह से, उस प्रेशर को हमने फाइंड आउट करना है। वो प्रेशर हमारे पास किसके इक्वल होगा, उसकी एक्सप्रेशन हमने निकालनी है। तो सबसे पहले हमने पढ़ा था हमने कि Ideal gas क्या होती है, it is consist of molecule, molecule से बना होता है हमारे पास। और Ideal gas में हमने, हमने ये भी पढ़ा था कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स क्या होती है, वो जीरो होती है। और उसमें हमने ये पढ़ा था कि Ideal gas जो होती है हमारे पास, उसमें it is consist of gas molecules which are in random motions. हमारे पास वो क्या होते हैं, रैंडम मोशन में हमारे पास गैस मॉलिक्यूल्स होते हैं। आ, वो एक्स एक्सिस पर भी मूव कर सकते हैं, वाई, वाई एक्सिस पर भी मूव कर सकते हैं, जेड एक्सिस पर भी मूव कर सकते हैं। थ्री डायमेंशनल मोशन यहाँ पर इनका हो सकता है। इसका मतलब यहाँ पर इसके तीन के तीन कोऑर्डिनेट्स हमारे पास चेंज हो सकते हैं, एक्स भी, वाई भी और जेड भी गैस मॉलिक्यूल्स का। तो ये गैस मॉलिक्यूल्स हमारे पास जो होते हैं ये आपस में भी टकराते हैं, and these gas molecules collide with each others and also, uh, these gas molecules collide with the walls of container. जैसे हमने ये यहाँ पर आपके पास क्या है, एक क्यूब हमने लिया है, और इस क्यूब में अगर हम यहाँ पर एक कंसिडर करें कि हमारे पास एक गैस मॉलिक्यूल है जिसका मास m है, अगर उसकी नेट वेलोसिटी हमारे पास क्या है c1 है, तो ये गैस मॉलिक्यूल्स हमारे पास एक्स एक्सिस पर भी मूव कर सकता है। हम कहेंगे इस गैस मॉलिक्यूल्स का आ, हमारे पास उसकी वेलोसिटी c1 है, उसका कंपोनेंट्स हमारे पास u1 होगा अलोंग एक्स एक्सिस, v1 होगा अलोंग वाई एक्सिस और w1 होगा इसका अलोंग z axis. तो ये हमारे पास ये गैस मॉलिक्यूल्स एक्स एक्सिस पर भी मूव कर सकता है, वाई एक्सिस पर भी, जेड एक्सिस पर भी। इसका मतलब इस गैस मॉलिक्यूल्स के कंपोनेंट्स u1, v1 और w1 भी हो सकते हैं, जिसकी अगर हम नेट वेलोसिटी हम कहेंगे क्या है, वो c1 हमारे पास गैस मॉलिक्यूल्स की नेट वेलोसिटी है। तो ये गैस मॉलिक्यूल्स जब हम, हम कहेंगे ये गैस मॉलिक्यूल्स जब हमारे पास आ रहे हैं, यहाँ से हमारे पास गैस मॉलिक्यूल इस फेस पर स्ट्राइक करेंगे, इसका मतलब अगर हमारे पास गैस मॉलिक्यूल्स एक्स एक्सिस पर मूव कर रहा है, हम कहेंगे ये वाला फेस जो हमारे पास है बी सी एच ई वाला फेस जो हमारे पास क्या है, ये एक्स एक्सिस पर है, टॉप वाला अगर हम कहेंगे वाई एक्सिस पर है, और फ्रंट वाला हम कहेंगे जो आगे वाला फेस जो होगा ये वाला फेस ए बी सी जी जो फ्रंट वाला फेस जो होगा अगर हम कहेंगे ये हमारे पास क्या है, जेड एक्सिस पर है। तो पहले हम कंसिडर करेंगे कि गैस मॉलिक्यूल्स हमारे पास इस फेस पर स्ट्राइक कर रहा है, किस फेस पर स्ट्राइक कर रहा है, बी सी H E face पर स्ट्राइक कर रहा है। जैसे हमारे पास यहाँ पर है, इस हमारे पास हम कहेंगे ये एक आपके पास क्यूब है, ये आपके पास क्यूब है, इसकी क्यूब की लेंथ इक्वल होती हैं, सभी साइडें बराबर होती हैं। अगर इसकी लेंथ क्या कहूँगा मैं, एल लेंथ है, तो ये इसका एक फेस है, गैस मॉलिक्यूल्स यहाँ पर निकलेगा, यहाँ से निकलेगा और इस फेस पर स्ट्राइक करेगा। तो पहले हम इस गैस मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, हम मोमेंटम फाइंड आउट करेंगे। तो momentum of gas molecules before collision ये फाइंड आउट करेंगे। Momentum of gas molecule molecule before collision, क्योंकि एक्सप्रेशन हम निकालने जा रहे हैं प्रेशर की बिफोर कोलिजन। कोलिजन से पहले हमारे पास गैस मॉलिक्यूल्स का मोमेंटम क्या होगा। अगर हमारे पास गैस मॉलिक्यूल एक्स एक्सिस पर मूव कर रहा है, इस फेस पर स्ट्राइक कर रहा है, मोमेंटम होता है मास इंटू वेलोसिटी। तो एक्स एक्सिस पर हमने वेलोसिटी को किससे रिप्रेजेंट किया है, you one से रिप्रेजेंट किया है, और गैस मॉलिक्यूल्स का हमारे पास मास क्या है, एम है। तो वही यहाँ पर भी हमने लिखा है, when molecule strikes the walls B C H E it rebound with same speed toward the face A D G F. तो हमारे पास गैस मॉलिक्यूल इस फेस पर स्ट्राइक करेगा, उसके बाद रिबाउंड हो जाएगा, वापस आ जाएगा, इस फेस पर स्ट्राइक करेगा, तो इक्वल स्पीड से हमारे पास ये वापस आएगा गैस मॉलिक्यूल। तो हमें, हम जो निकाल रहे हैं, आ, इस गैस मॉलिक्यूल्स की क्या निकाल रहे हैं हम, मोमेंटम निकाल रहे हैं बिफोर कोलिजन, टकराने से पहले, इस फेस पर टकराने से पहले इसका मोमेंटम क्या होगा, एम you one होगा। एम हुआ हमारे पास मास ऑफ गैस मॉलिक्यूल और you one हो गई हमारे पास इस गैस मॉलिक्यूल्स की वेलोसिटी अलोंग एक्स एक्सिस, आगे के लिए एक्स एक्सिस पर। तो देखिए इसके बाद momentum of gas molecules after collision, अब हम आफ्टर कोलिजन निकालेंगे। हम आफ्टर कोलिजन, कोलिजन के बाद हमारे पास गैस मॉलिक्यूल्स का मोमेंटम क्या होगा, आफ्टर कोलिजन हमारे पास क्या होगा, that is minus M U one होगा हमारे पास, क्योंकि टकराने के बाद ये वापस आ जाएगा। तो अब हम जब वापस आ जाएगा तो वेलोसिटी हमारे पास नेगेटिव में आ जाएगी, इसका मतलब मोमेंटम हमारे पास क्या आ जाएगा, वो नेगेटिव में आ जाएगा। इधर के लिए पॉजिटिव और इधर के लिए हमारे पास आ गया नेगेटिव। तो हमारे पास आफ्टर कोलिजन मोमेंटम सेम रहेगा, लेकिन हमारे पास क्या होगा, क्योंकि ये इलास्टिक कोलिजन होती है, इलास्टिक कोलिजन में हमारे पास जो है मोमेंटम क्या रहता है, सेम रहता है बिफोर कोलिजन भी और आफ्टर कोलिजन भी। तो मोमेंटम सेम है, सिर्फ डायरेक्शन हमारे पास क्या हो रही है, चेंज हो रही है। अब हम निकालेंगे change of momentum, change of momentum. अब जब हम चेंज ऑफ मोमेंटम, मोमेंटम का चेंज निकालेंगे हम, change of momentum of this gas molecule, इस गैस मॉलिक्यूल का चेंज ऑफ मोमेंटम निकालेंगे, वो किसके इक्वल होगा, वो हमारे पास final momentum minus initial momentum. Final momentum हो गया हमारे पास minus M U one, minus initial momentum हो गया हमारे पास एम यू वन। तो minus M U one minus M U one, तो हमारे पास माइनस माइनस तो है प्लस, तो ये आ जाएगा minus twice M U one. तो ये आपके पास क्या आ रहा है, चेंज इन मोमेंटम। लेकिन अगर इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे हम तो माइनस प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, तो आपके पास आएगा ट्वाइस एम यू वन। ये आपके पास क्या आ रहा है, this is the change of momentum, ये हमने चेंज ऑफ मोमेंटम निकाला। इसके बाद हम निकालेंगे time taken, Time taken between two successive collision, successive collision, दो लगातार कोलिजन्स के बीच में कितना टाइम होगा वो हम अगर फाइंड आउट करेंगे हम। जैसे हमारे पास गैस मॉलिक्यूल्स पहले यहाँ पर स्ट्राइक करेगा, इस फेस पर स्ट्राइक करेगा, उसके बाद वापस आ जाएगा, इस फेस पर स्ट्राइक करेगा और वापस आने के बाद फिर से इसी फेस पर स्ट्राइक करेगा। ये हो गई दो सक्सेसिव कोलिजन। एक बार टकराने के बाद वापस फिर से टकराएगा, अ, इसी फेस पर, तो ये हो गई हमारे पास दो सक्सेसिव कोलिजन। इसी फेस पर हम निकाल रहे हैं दो सक्सेसिव कोलिजन। तो यहाँ पर कितना टाइम लगेगा, एक कोलिजन उसके बाद वापस दूसरा कोलिजन फिर इस पर, तो कितना टाइम लगेगा। जैसे हमारे पास पहले हमारे पास इस फेस पर स्ट्राइक करेगा, इस फेस पर स्ट्राइक करने के बाद वापस आएगा, वापस आ जाएगा इस फेस पर, आ, इस फेस पर, तो कितना डिस्टेंस कवर करेगा एल, फिर वापस जाएगा इस फेस से इस फेस पर, इस फेस की तरफ, फिर से स्ट्राइक करेगा, फिर से उतना ही डिस्टेंस कवर करेगा, एल डिस्टेंस कवर करेगा। तो यहाँ पर स्ट्राइक करने के बाद वापस एल, फिर हमारे पास आ जाएगा इसी फेस पर स्ट्राइक करेगा, तो कितना डिस्टेंस कवर करेगा फिर से एल। तो एल एल और एल और एल हो गया ट्वाइस एल। ट्वाइस एल जो ये क्या करेगा, ये डिस्टेंस कवर करेगा दो सक्सेसिव कोलिजन में, अ, दो सक्सेसिव कोलिजन में। तो इसका मतलब time taken between two successive collision, एक कोलिजन, एक कोलिजन, उसके बाद वापस दूसरी कोलिजन, दो लगातार कोलिजन के बीच में कितना टाइम लगेगा वो हम कैलकुलेट करने जा रहे हैं। तो देखिए आपको पता है, आ, जो वेलोसिटी जो होता है वो डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। अगर टाइम निकालोगे आप तो डिस्टेंस अप, आ, टाइम निकालोगे आप तो डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। तो कितना डिस्टेंस कवर करेगा हमारे पास गैस मॉलिक्यूल्स, आ, दो लगातार कोलिजन में, यहाँ पर जब हमारे पास दो लगातार कोलिजन होंगी तो डिस्टेंस अभी हमने जो निकाला, डिस्टेंस कितना कवर करेगा that is two L, distance कितना कवर करेगा दैट इज टू एल, और वेलोसिटी हमारे पास क्योंकि ये गैस मॉलिक्यूल एक्सिस पर मूव कर रहा है, इसकी वेलोसिटी क्या है you one. तो distance, uh, time taken between two successive collision किसके इक्वल होगा, that is distance upon velocity के इक्वल होगा। डिस्टेंस कितना कवर कर रहा है टू एल, और वेलोसिटी कितनी है अलोंग एक्सिस पर दैट इज you one. तो ये हमारे पास आ रहा है time taken between two successive collision. इसके बाद हम अब हम निकालेंगे rate of change of momentum, rate of change of momentum. Rate of change of momentum जो होता है वो change of momentum divided by time. Change of momentum किसके इक्वल है, twice M U one divided by time. Time, time अभी जो हमने निकाला two L divided by U N. तो यहाँ पर टू टू कैंसिल हो जाएगा, इसका रेसिप्रोकल बन जाए होगा आपका, तो आपके पास जो आ जाएगा इसका, जब इसका रेसिप्रोकल होगा तो ये you one ऊपर आ जाएगा, तो ट्वाइस you one का, सॉरी एम, एम है आपके पास, एम यू वन का स्क्वायर, यू वन का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एल। ये आपके पास आ रहा है rate of change of momentum. तो rate of change of momentum किसको होता है? Change of momentum divided by time. तो चेंज ऑफ मोमेंटम किसके इक्वल आ रहा है? Twice M U one divide by time किसको आ रहा है? Two L divided by U one. U one आपके पास है तो एल एल गेट कैंसिल मर जाएगा, तो आपके पास एल बाई यू वन का रेसिप्रोकल होगा, तो यू वन और यू वन होगा, यू वन का square M U one square divide by L आपके पास आ रहा है। ये आपके पास आ रहा है rate of change of momentum. ये हमने जो निकाला ये rate of change of momentum हमने निकाला। अभी जो हम निकालेंगे आपको पता है according to Newton's, uh, second law, uh, force is directly proportional to the rate of change of momentum. अब अगर हम फोर्स निकालेंगे, ये गैस मॉलिक्यूल्स, इस गैस मॉलिक्यूल्स की वजह से कितनी फोर्स एग्जर्ट होगी, कितनी फोर्स लगेगी किस पर, इस वॉल्स पर, आगे वाली वॉल्स पर, बी सी एच पर। तो ये फोर्स अगर हम निकालेंगे according to Newton, uh, second law, this force is equal to the, ये हमारे पास फोर्स किसके इक्वल होगा, ये rate of change of momentum के इक्वल होगा। Rate of change of momentum अभी निकाला हमने M U one square divided by L. तो ये हमारे पास क्या है, ये एक गैस मॉलिक्यूल्स का, एक गैस मॉलिक्यूल्स की फोर्स निकाली, जो फोर्स लगेगी किस पर, इस वॉल्स पर, बी सी एच, ई पर। तो ये एक गैस मॉलिक्यूल, इसीलिए हम इसको लिखेंगे एफ वन से अलोंग एक्स एक्सिस, क्योंकि ये फोर्स जो लग रही है हमारे पास इस वॉल्स पर जो लग रही है B C H, B C H, H E पर ये फोर्स लग रही है अलोंग एक्स एक्सिस, और फर्स्ट मॉलिक्यूल्स की वजह से जो फोर्स लग रही है, इसीलिए हमने लिखा एफ वन एक्स। इसी तरीके से ले, ले लेंगे हम एफ टू एक्स, ये किसको होगा M U two square divided by L. इसी तरीके से so on F N X, F N X जो है रिप्रेजेंट करेगा M U N square divided by L. तो ये हमारे पास फर्स्ट मॉलिक्यूल्स की वजह से फोर्स, सेकंड मॉलिक्यूल्स की वजह से फोर्स, एनथ मॉलिक्यूल्स की वजह से फोर्स जो हमारे पास लग रही है किस पर, जो लग रही है हमारे पास इस फेस पर बी सी एच ई पर। अब अगर आप निकालना चाहोगे net force, net force, net force अगर हम निकालेंगे अलोंग एक्स एक्सिस, इस फेस पर, एक्स एक्सिस पर, क्योंकि ये फेस एक्स एक्सिस पर है, तो नेट फोर्स हमारे पास, net force along X axis, along, इसको आप, आ, नोट कर लें आप, और यहाँ पर मैं इसको साफ कर लूँगा अब मैं, net force along X axis, या कहेंगे नेट फोर्स जो हमारे पास लग रही है किस पर, बी सी एच ई पर जो हमारे पास नेट फोर्स लग रही है। तो नेट फोर्स हमारे पास किस को होगी, इसका मतलब इसको हम एफ एक्स से रिप्रेजेंट करेंगे। Net force is equal to the sum of all these individual forces.
This F one x plus F two x plus so on F n x. तो इनको जब हम ऐड करेंगे तो देखिए हर एक में आपके पास एम अपान एल आपको नजर आ रहा है। तो एम अपान एल को कॉमन निकालूंगा मैं और आपके पास जो आ रहा है यहाँ पर आएगा u one square plus u two square, u two square plus so on u n square plus so on u n square. ये जो हमने निकाला this is the net force along x axis, जो हमारे पास इस फेस पर फोर्स लग रही है। अब अगर हम निकालेंगे pressure exerted on this face, pressure हमारे पास प्रेशर अलोंग एक्स एक्सिस, हम कहेंगे इस फेस पर जो हमारे पास बी सी एच जो एक्स एक्सिस पर हमारे पास फेस है, इस पर कितना प्रेशर एग्जर्ट होगा इस गैस की वजह से, इन गैसेस की वजह से जो एक्स एक्सिस पर गैस मूव कर रही है, जो गैस मॉलिक्यूल्स एक्स एक्सिस पर मूव कर रहे हैं, तो इन गैस मॉलिक्यूल्स की वजह से इस फेस पर कितना प्रेशर एग्जर्ट होगा, तो वो आपके पास किसके इक्वल होगा, प्रेशर अलोंग एक्स एक्सिस वो किस होगा, that is equal to the force per unit area के इक्वल होगा। नेट फोर्स जो एक्स एक्सिस पर लग रही है पर यूनिट एरिया, तो आपको पता ही है प्रेशर होता है फोर्स पर यूनिट एरिया। तो यहां पर हमारे पास एफ एक्स ऐसे ही रखेंगे, area, area of this face, इस फेस का एरिया कितना है आपको पता है, इसकी लेंथ भी एल ही है आ, हमारे पास, क्योंकि ये क्यूब है, क्यूब की सभी साइडें क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो एरिया अगर निकालेंगे तो लेंथ भी एल, ब्रेड्थ भी एल, तो आपके पास एरिया किसके इक्वल आएगा, एल स्क्वायर के इक्वल आएगा। तो इसका मतलब इस फेस का जो एरिया जो आएगा वो ए की जगह पर मैं एल स्क्वायर लिखूंगा मैं। और इसके बाद मैं अब एफ एक्स की जगह पर एफ एक्स की वैल्यू को पुट करूंगा मैं। एफ एक्स इसके इक्वल है तो पहले इसको लिखूंगा मैं M upon L, M upon L इसको लिखा मैंने, इफ, आ, क्योंकि एफ एक्स की जगह पर मैंने एफ एक्स की वैल्यू को पुट करना है, तो एम अपान एल आपके पास आ रहा है, एम अपान एल। नीचे हमारे पास है एरिया, एरिया किसके इक्वल है, एल स्क्वायर के इक्वल है। तो इसका मतलब एल को मैं एल स्क्वायर के साथ, क्योंकि ये एम अपान एल, ये वाला एम अपान एल है, लेकिन नीचे ये है एल स्क्वायर भी है हमारे पास, एल स्क्वायर और ये एल बन जाएगा एल क्यूब, एल क्यूब, और हमारे पास इसके अंदर जो आपके पास रहेगा that is u one square plus u two square plus so on u n square. क्या किया मैंने यहां पर एफ एक्स की जगह पर एफ एक्स की वैल्यू को पुट किया मैंने, और नीचे हमारे पास क्या है एरिया, एरिया किसके इक्वल है, एल स्क्वायर के इक्वल है। ये एल और इस एल स्क्वायर को आपस में मल्टीप्लिकेशन लगेगी तो एल क्यूब बन जाएगा, और आपके पास जो है pressure exerted by, by gas molecules which are moving towards the x axis, जो एक्सिस पर मूव कर रहे हैं, तो इन गैस मॉलिक्यूल्स की वजह से जो इस फेस पर स्ट्राइक करेंगे, जो ये फेस एक्सिस पर है, तो इसकी वजह से इन गैस मॉलिक्यूल की वजह से जो एक्सिस पर है, इनकी वजह से इस पर कितना प्रेशर एग्जर्ट हो रहा है, ये प्रेशर हमने निकाला। ये आपके पास प्रेशर किस इक्वल आ रहा है, ये प्रेशर आपके पास पी एक्स जो आपके पास आ रहा है, इसको यहाँ पर लिखूंगा मैं M upon L cube, M upon L cube U one square plus U two square plus so on U N square के इक्वल आ रहा है। तो ये हमने जो निकाला, this is the pressure along X axis, ये हमने प्रेशर फाइंड आउट किया अलोंग एक्स एक्सिस। इसी तरीके से अब हम निकालेंगे pressure along Y axis, pressure along Z axis. तो अब देखिए हमारे पास प्रेशर अलोंग वाई एक्सिस, अब ये इस फेस पर, इस फेस पर हमारे पास कितना प्रेशर एग्जर्ट हो रहा है। अब ये टॉप वाला फेस अगर हमारे पास है जी सी एच जी, ये टॉप वाला फेस, इस फेस पर कितना प्रेशर एग्जर्ट होगा गैस की वजह से, जब गैस इस पर स्ट्राइक करेंगे, इस फेस पर स्ट्राइक करेंगे तो कितना प्रेशर एग्जर्ट होगा। तो बिल्कुल हमारे पास यहां पर देखिए, आ, अब मैं पी एक्स की जगह पर पी वाई पुट करूंगा, मैं एम अपान एल क्यूब ऐसे ही रहेगा, एम अपान एल क्यूब ऐसे ही रहेगा, और इसके बाद ये यू जो हमारे पास होता है ये वेलोसिटी अलोंग एक्सिस होता है। मैंने पहले ही कहा था v जो होता है ये वेलोसिटी अलोंग वाई एक्सिस होता है, तो यहाँ पर मैं u की जगह पर क्या पुट करूंगा, मैं v, तो v1 का स्क्वायर प्लस v2 का square plus so on vn का स्क्वायर। तो ये हो गया हमारे पास प्रेशर अलोंग वाई एक्सिस। इसी तरीके से मैं प्रेशर अलोंग जेड एक्सिस भी लिख सकता हूं, मैं m अपॉन एल क्यूब, तो जेड एक्सिस पर जो वेलोसिटी होती है वो w होती है, तो अब मैं v की जगह पर मैं w लिखूंगा, मैं w1 का स्क्वायर प्लस w2 का square plus so on wn का स्क्वायर। तो ये हमने प्रेशर्स निकाले, pressure along X axis, pressure along Y axis और pressure along Z axis. Z axis पर हमारे पास अगर हम कहेंगे ये वाला फेस जो हमारे पास A B C G front वाला फेस जो अगर हमारे पास जेड एक्सिस पर होगा, तो इस जेड एक्सिस पर गैसेस की वजह से कितना प्रेशर एग्जर्ट होगा वो भी हमने फाइंड आउट किया। तो ये आपके पास फर्स्ट इक्वेशन, ये सेकंड, ये थर्ड, ये हमारे पास क्या है, pressure along X axis, Y axis और जेड एक्सिस पर आ रहे हैं। तो आप इनको नोट कर लो आप इसको। तो अब हमने जो निकालना है average pressure, average pressure exerted by gas, exerted by gas, जिसको हम Ideal gas बोलेंगे हम। अब जो एवरेज प्रेशर एग्जर्ट होगा गैस की वजह से इसके तमाम वॉल्स पर, इसके सभी वॉल्स पर जो एवरेज प्रेशर एग्जर्ट होगा, उस एवरेज प्रेशर को हम पी से रिप्रेजेंट करेंगे। वो किसके इक्वल होगा, वो P X plus P Y plus P Z divided by three के इक्वल होता है। समझे आप, sum of observation divide by number of observation. तो तीन pressure, pressure along X axis, pressure along Y axis, pressure along Z axis divide by three.
तो इसी को अभी हम सिंप्लीफाई करेंगे। तो देखिए प्रेशर अलॉन्ग एक्स एक्सिस क्या है आपके पास है, ये है प्रेशर अलॉन्ग वाई एक्सिस ये है, प्रेशर अलॉन्ग जेड एक्सिस ये है। तो हर एक में आप देखोगे, आप पी एक्स में भी, पी वाई में भी, पी जेड में भी एम अपान थ्री जो है हर एक में आपको सेम मिलेगा। इसको कॉमन निकालेंगे, एम अपान थ्री को कॉमन निकाल, M upon L cube, three नहीं L cube, M upon L cube को कॉमन निकालेंगे क्योंकि ये हर एक में मिलेगा आपको। और उसके बाद इस थ्री को भी मैं बाहर निकाल दूं क्योंकि थ्री डिवीजन में है, पी के भी, पी एक्स के भी, पी वाई के भी और पी जेड के भी। अब हमारे पास क्या रहेगा, अब पहले हम इसको लिखेंगे, ये आपके पास आ रहा है U one square plus U two square plus so on U N square, इसको लिखूंगा पहले। उसके बाद में इसको लिखूंगा मैं plus V one square V two square plus so on V N square. उसके बाद प्लस, प्लस इसके बाद किसको लिखूंगा मैं, इसको लिखूंगा मैं W one square plus W two square plus so on W N square, bracket closed. क्या किया मैंने, क्योंकि एम अपान एल क्यूब हर एक में है, M upon L cube, M upon L cube, M upon L cube, common निकाला और इस थ्री को भी मैंने बाहर निकाला। अब एक स्टेप यहीं पर लिखूंगा मैं, देखिए M upon three L cube, L cube, L cube होता है वॉल्यूम ऑफ दिस क्यूब, इस क्यूब के वॉल्यूम के इक्वल होगा, क्योंकि वॉल्यूम होता है length into breadth into height. Cube है, क्यूब का सब कुछ, लेंथ भी उतना ही है, हाइट भी उतनी है, ब्रेड्थ भी उतनी है, तो L into L into L, क्योंकि इनकी सब हमारे पास जो है लेंथ भी उतनी है, ब्रेड्थ भी उतनी है, हाइट भी उतनी है, तो L into L into L हो गया एल क्यूब। इसका मतलब वॉल्यूम जो आएगा आपके पास एल क्यूब के इक्वल आएगा, इसलिए एल क्यूब की जगह पर मैं क्या लिखूंगा, मैं वी लिखूंगा मैं। इसके बाद थोड़ा सा रिशफलिंग करूंगा मैं, रिशफलिंग यहां पर करूंगा मैं, तो पहले लिखूंगा मैं U one square plus V one square plus, plus W one square, W one square. इसके बाद plus U two square, U two square plus V two square plus W two square, ये लिखा मैंने। इसी तरीके से प्लस, प्लस आपके पास जो आ रहा है plus so on U N square, U N square, V N square, V N square plus W N square, ये आपके पास आ रहा है। हमने रिशफलिंग की, बाकी कुछ नहीं किया। U one square plus U two square plus W one, U one V one W one, U two V two W two. इसी तरीके से U N V N W N, इसको हमने लिख लिया। अब देखो यहाँ पर हम इसको कर लेंगे हम। इसके बाद आपके पास जो आ रहा है एवरेज प्रेशर जो आपके पास आ रहा है that is M upon thrice V ऐसे ही रहेगा। अब देखो U one square plus V one square plus W one square, ये सी वन स्क्वायर के इक्वल होगा, क्योंकि हमारे पास ये वेलोसिटी है, नेट वेलोसिटी है इस एक गैस मॉलिक्यूल्स की, जिसके तीन के तीन कंपोनेंट्स यहाँ पर हैं, यू, वी, बी और डब्ल्यू बी। इसी तरीके से U two plus V two plus W two को लिखूंगा मैं सी टू का स्क्वायर, यह आ गया हमारे पास average velocity of second gas molecules. इसी तरीके से plus so on, C N square, C N square, this is the average velocity of nth gas molecules. तो ये सी वन की जगह पर मैंने लिखा U one plus V one W one, इस U one plus V one W one की जगह पर लिखा मैंने सी वन, क्योंकि इस सी वन के ये कंपोनेंट्स हैं। ये आ गई net velocity of first gas molecules और इसके ये कंपोनेंट्स आ गए। ये पूरे के, ये पूरा का पूरा इसके इक्वल होता है, सी वन स्क्वायर के इक्वल होता है, ये पूरा का पूरा सी टू स्क्वायर के इक्वल होता है, ये पूरा का पूरा सी एन स्क्वायर के इक्वल होता है। इसके बाद एम अपान थ्राइस वी ऐसे ही रहेगा, और यहाँ पर क्या करूँगा मैं, इधर एम के साथ एन को अगर मल्टीपल भी करूँगा मैं एम एन, और इधर भी हम क्या करेंगे C one square plus C two square plus so on C N square, इधर मल्टीपल, इधर मल्टीपल किया और इधर डिवाइड भी किया, कोई फर्क, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जिस चीज़ को आप मल्टीपल करते हो उसी चीज़ को अगर डिवाइड भी करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद क्या करूंगा मैं, ये जब मैंने किया अब मैं स्क्वायर रूट यूज करूंगा। अगर इसके ऊपर मैं स्क्वायर रूट लगाऊंगा मैं और बाहर से एक और स्क्वायर लगा लूंगा मैं, देखिए स्क्वायर और स्क्वायर रूट कैंसिल, फिर से यही ऊपर वाला ही आपके पास आएगा, फिर से यही बचेगा आपके पास C N C one square plus C two square plus so on C N divide by N, क्योंकि स्क्वायर और स्क्वायर रूट कैंसिल आउट हो जाए, कैंसिल आउट हो जाता है, फिर से आपके पास यही बचेगा जो अंदर वाला है। इसका मतलब स्क्वायर रूट के साथ अगर मैं होल स्क्वायर कर लूंगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये क्यों किया, क्योंकि ये पूरा का पूरा जो होता है ना हमारे पास square root of C one square plus C two square plus one C N divide by N, ये हमारे पास किसके होता है, ये सी के इक्वल होता है, जिसको बोला जाता है root mean square speed of gas molecules. तो ये भी आप अलग से पढ़ोगे आप, तो देखिए हमारे पास P is equal to N होता है नंबर ऑफ गैस मॉलिक्यूल्स, इसमें हमारे पास कितने गैस मॉलिक्यूल्स हैं, M होता है mass of one gas molecules, N M जो होगा हमारे पास वो कैपिटल एम के इक्वल होगा, कैपिटल एम जो हमारे पास जो आएगा this is the mass of whole gas, पूरी गैस का मास आ जाएगा क्योंकि एन एम कैपिटल एम के इक्वल होगा, डिवाइड बाई थ्री वी ऐसे रहेगा। अब ये पूरा का पूरा जो ब्रैकेट के अंदर है अंडर रूट ऑफ दिस, ये किसके इक्वल होता है, ये सी के इक्वल होता है, और इसके बाहर से स्क्वायर है तो स्क्वायर भी लगा लिया मैंने। तो यहाँ पर आपको कहूँगा मैं सी जो हमारे पास, ये जो सी जो है ये किसके इक्वल है, ये under root of, under root of C one plus C two plus so on C N divided by N के इक्वल होता है। इसको कहा जाता है रूट मीन square speed of gas molecules, speed of, speed of gas molecules. तो ये हमारे पास सी जो होता है इसको कहा जाता है root mean square speed of gas molecules, इसलिए इस पूरे की जगह पर क्या लिखा मैंने, सी लिखा, और ये बाहर से स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा लिया हमने। ये एक एक्सप्रेशन आ गई हमारे पास pressure, average pressure exerted by gas molecules. इसके एक और, एक और स्टेप हम कर सकते हैं इसके आगे। देखिए हमारे पास mass per unit volume, mass per unit volume जो होता है ये डेंसिटी के इक्वल होता है, mass per unit volume density के इक्वल होता है, जिसको हम रो से रिप्रेजेंट करते हैं, रो सी स्क्वायर। तो ये हमारे पास क्या है, this is density, density of gas, gas की डेंसिटी हमारे पास है। तो ये भी हमारे पास आ गई आपके पास expressions, average pressure exerted by gas molecules, या गैस की वजह से कितना एवरेज प्रेशर एग्जर्ट होता है वो हमारे पास one upon three rho C square के इक्वल भी होता है। रो हमारे पास क्या है, डेंसिटी ऑफ गैस है हमारे पास है। तो ये आपके पास एक्सप्रेशंस थी जो अभी हमने एक्सप्रेशन ड्रॉ की, किसकी, pressure exerted by ideal gas. Okay, good bye.